हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ये देखिए कितने क्यूट पैरेट और ये है सेकंड पार्ट सिटी पैलेस का, उदयपुर सिटी पैलेस। तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत पैलेस है। यहाँ पर बहुत बड़ा एलिफेंट बना हुआ था। ये पूरा उनका यहाँ से भी ये देखिए ये कितना बड़ा एलिफेंट बना हुआ है। पूरा महाराजाओं का जो भी रहता है ना उस टाइप का पूरा ही यहाँ पर बना हुआ है। बस ये एंड है, वो आपको गेट दिख रहा होगा, वहाँ से दूसरे साइड से आने का रास्ता है। और ये है बीच में एक ये गेट बना हुआ है। ये पूरी गैलरी थी जो कि मैंने आपको दिखाया है। थोड़ा और आगे हम जाएंगे, जैसे बीच में था ये मैं आपको एंड डायरेक्ट आ गए थे हम लोग। आ, फिर बाद में हमने रिटर्न में शूट किया था। तो ये देखिए ये बीच में फिर हम जब जाएंगे रिटर्न में तो बीच में ही आपको बहुत सारे दुकानें मतलब छोटे-छोटे शॉप आपको मिल जाएंगी, जहाँ बहुत ही खूबसूरत मतलब बहुत ही खूबसूरत बोलना चाहिए बैंगल्स वगैरह या रिंग और मोजरी वगैरह जूती वगैरह ये सब। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। पूरा तो हम कैप्चर नहीं कर पाए क्योंकि पूरा एक बार में आता ही नहीं, और इतना खूबसूरत गार्डन बना हुआ है यहाँ पर। बहुत सारे गेट बने हुए हैं, यहाँ अंदर भी एक गेट है। तो बस थोड़ा सा ही हम लोग कैप्चर कर पाए हैं, ज़्यादा तो कैप्चर कर नहीं पाए हैं क्योंकि थोड़ा सा हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी घूमते घूमते हम लोगों की। तो यहाँ पर भी अंदर गेट बना हुआ है, यहाँ से आप अगर टिकट लेते हैं जाने के अंदर तो आप वहाँ जाने मिलेगा, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा, यहीं रोक लिया जाएगा। तो हम लोग मतलब गैलरी के टिकट लिए थे तो इसलिए हम लोग अंदर नहीं गए थे। एक ये दरवाज़ा है अंदर जाने का, यहाँ से आप पूरा अंदर महल देख सकते हैं, पूरा आपको देखने मिलेगा। लेकिन बस यही है कि आपको हर एक चीज़ के अलग-अलग टिकट लेनी होगी। देख रहे हैं ना आप कितना बड़ा एरिया में बना हुआ है। ये वो कोने में आपको वो दिख रहा है ना कॉर्नर में, वहाँ पर शॉप है जिसमें आपको वो कॉस्ट्यूम मिलेगी फ़ोटो खिंचाने के लिए। लेकिन वही लोग फ़ोटो खींचते हैं, आप अपने मोबाइल कैमरे से फ़ोटो नहीं खींच सकते वो कॉस्ट्यूम पहन के। तो बस इसलिए हम लोगों ने नहीं खिंचवाया था। ये देखिए ये है शॉप जिसकी मैं बात कर रही थी, और यहाँ बहुत अच्छे अच्छे मतलब कॉस्मेटिक सामान सब कुछ बहुत अच्छा मिलता है। तो अगर आप जाते तो ज़रूर, लेकिन थोड़ा सा कॉस्टली रहेगा। ये है वहाँ की दुकानें जो शॉप हैं। तो चलिए हम अंदर से दिखाते हैं शॉप और दिखाते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या लिया। तो मैं यहाँ, यहाँ पर ही मैं थी और कुछ हम ले रहे थे, तो चलिए हम दिखाते हैं। ये देख रहे हैं कितना खूबसूरत मतलब कितना अच्छा अच्छा सामान है सभी चीज़।
तो ये मैं ले रही हूँ कुछ कुछ बैंगल्स वगैरह और इयरिंग वगैरह, ये सब हम ले रहे थे तो वही हम दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए इयरिंग और ये वहाँ से लेके आने में मतलब हमारे एक दी हैं, उन्होंने बताया था कि मतलब आप लेके आना ज़रूर, वहाँ का मतलब ख़राब नहीं होता है, उनके पास तीन चार सालों का बैंगल है, लेकिन वो ख़राब नहीं हुए हैं। तो बस इसलिए हम लेके आए थे वहाँ सर, वहाँ से बैंगल्स और ये मोजरी वगैरह भी मैंने ख़रीदी थी। ये हैंडबैग वगैरह टी शर्ट कैप सब कुछ आपको मिलेगा ये देखिए। पूरा राजस्थानी पैटर्न में मिलेगा। बट थोड़ा सा कॉस्टली था, लेकिन अच्छा था। जो भी सामान लाया मतलब हमने, बहुत ही अच्छा है उसका रिव्यू बोलना चाहिए, बहुत ही अच्छा है, जितना भी हम लोग ने सामान लेके आया। ये डेकोरेटिव पीस हैं, सारे आप ले सकते हैं, अपने घर में डेकोरेट कर सकते हैं। बैग्स वगैरह हैं। तो हम निकल आए हैं बाहर अब अब हम निकलेंगे जाने के लिए, क्योंकि बहुत टाइम हो गया था, हम लोग को तीन चार घंटे लग गए थे यहाँ पर ही। चौक है ये, मड़क चौक क्या लिखा था ना अभी, वो है यहाँ पर। और यहाँ पर केवल छः सात दुकानें ही हैं जो इस तरीके की हैं। मतलब खुली थी और बाकी हैं बहुत सारी, लेकिन उस दिन मतलब छः सात ही खुली थी जब हम लोग गए थे। बाकी तो बहुत सारी हैं पूरे राउंड शेप में, हर जगह बनी हुई हैं। और हम लोग थोड़ा सा दस बजे करीब चले गए थे, थोड़ा जल्दी ही चले गए थे क्योंकि हम लोग वहीं पर ही उदयपुर पे ही रुके थे और सबसे फर्स्ट में हम सिटी पैलेस ही गए थे। तो बस हम रिटर्न हो रहे हैं। ये देखिए ये गेट बना हुआ है, तो ये हर किसी को अंदर नहीं आने मिलता है, यहाँ आम रास्ता नहीं है, ये साइड से ही निकलने का है। गेट भी काफ़ी बड़ा और सिक्योरिटी आप देख सकते हैं। तो बस हम रिटर्न जा रहे हैं अब, और ये रिटर्न जाने के लिए दूसरा रास्ता है, यहाँ से ये अंदर से जाना होता है।
और बताओ ना।
ये देखिए तो हम निकल आए हैं बाहर और श्रेयांश कह रहा और बताओ। तो हम आ गए हैं बाहर क्योंकि मैं वॉइस रिकॉर्डिंग कर रही हूँ ना इसलिए, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर था और वहाँ का साउंड मैंने ऑफ म्यूट कर दिया था। तो बाहर आने में कुछ ऐसा व्यू दिख रहा था और काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो अगर आप जाते हैं उदयपुर तो ज़रूर जाइए सिटी पैलेस और इन्जॉय कीजिए जाकर, बहुत ही मज़ा आने वाला है।
तो ये देखिए कितने सारे कबूतर, पैरेट बहुत सारे थे। तो कुछ कैप्चर किया है इन्होंने। और ये आपको दिख रहे होंगे, ये होटल का एरिया है। और ये सामने मतलब जो बीच में बना हुआ है ना आ, होटल है होटल है या पैलेस जो भी बोलना चाहिए तो ये जो बीच में बना हुआ है पानी के वो झील के पैथोर pithora Lake के बीच में बना हुआ है उसका है इन्होंने जूम करके लिया है तो काफ़ी अच्छा आ गया है। और आप देख सकते हैं वहाँ पर भी कितना बड़ा बना हुआ है और कैसे किस तरह से बनाया होगा ये पानी के बीच में समझ में नहीं आ रहा। और बहुत ही खूबसूरत से डबल टेबल मतलब मंजिल में बना हुआ है ये। ये शिप वगैरह, बोट वगैरह आपको अगर जाना है वहाँ घूमने तो आप जा सकते हैं, वहाँ तक जाने मिलता है। आप शिप से जा सक बोट से जा सकते हैं आप। तो इस तरह से देखिए आप कितना बड़ा है मतलब जहाँ से भी देखेंगे तो ये बहुत बड़ा। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पर चलिए तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे मैं आपको और अच्छी वीडियो दिखाने वाली हूँ। और अब हम जाने वाले हैं माउंट आबू, तो अगर आपको माउंट आबू की वीडियो देखना हो पूरी तो प्लीज़ मेरी नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। मिलेंगे, बाय बाय।